जय हिंद दोस्तों, कैसे आप सब लोग? स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में जॉब TINOTIFICATION में। जैसे कि आप देख सकते हैं दोस्तों, आज मैं वैकेंसी आपको जिंदल स्टील एंड पावर में लेके आया हूँ। सो आप इसमें फ्रेशर वाले जो अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों, इसमें इसमें आप डिप्लोमा वाले इंजीनियर trainee और ग्रेजुएट इंजीनियर trainee की पोस्ट है दोस्तों। ये, ये जो Recruitment है 2022 की फ्रेश Recruitment है दोस्तों। सो आप इसमें जल्दी से अप्लाई कर दीजिए और 2022 वाले पासआउट भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं और 2018 तक पासआउट वाले इसमें अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों। इसमें आपकी जो सैलरी रहेगी वो 42,900 रहेगी दोस्तों। सो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। सो अप्लाई कैसे करना है मैंने वीडियो में पूरी प्रोसीजर बताई है दोस्तों। सो एक एक प्रोसेस को ध्यान दीजिए जिससे जिससे कि आपके माइंड में कोई डाउट ना रहे और आप अप्लाई अच्छे से कर सके। और दोस्तों आप हमारे चैनल पर न्यू होंगे तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए और साथ में बेल आइकन दबा दीजिए जिससे कि आगे आने वाली हर TINOTIFICATION आपको सबसे पहले मिल जाए और दोस्तों आप जल्दी से जल्दी अप्लाई कर सकें। दोस्तों और एक बात बता दूं दोस्तों, मैंने बीच में वीडियो में बताया कि आपका सिलेक्शन क्यों नहीं होता है। मैं बहुत से रीजंस होते हैं, सो मैंने कुछ रीजंस बताया। सो वीडियो को पूरा देखिए जिससे कि आपके माइंड में कोई डाउट ना रहे। और दोस्तों आप हमारे टेलीग्राम चैनल पर भी ज्वाइन हो सकते हैं, वहाँ पर मैं डेली वैकेंसीज पोस्ट करते रहता हूँ जिनकी मैं वीडियो नहीं बना पाता। दोस्तों मेरे इससे पॉसिबल ही नहीं होगा कि मैं दिन में 4 वीडियो बना सकूँ क्योंकि जॉब करता हूँ। सो दोस्तों सो आप ये सोच सकते हैं कि मुझे वीडियो बनाने में, एक वीडियो बनाने में ही मेरे को 2 घंटे लगते हैं। रिसर्च करना पड़ता है, वीडियो बनाना पड़ता, एडिट करना पड़ता, अपलोड करना पड़ता। सो दोस्तों इसमें टाइम चला जाता है। सो उससे अच्छा मैंने टेलीग्राम चैनल पर मैं डेली वीडियोस पोस्ट करते रहा, तो ध्यान दीजिए वहाँ पर भी। चलिए दोस्तों करते हैं वीडियो शुरू बिना किसी देरी के साथ। तब तक आप इस वीडियो को पूरा देखिए जिससे कि आपके माइंड में कोई डाउट ना रहे। दोस्तों आप देख पा रहे होंगे हम Jindal Group डॉट कॉम पे ऑफिशियल साइट पर आ गए हैं। ये उनका ऑफिशियल साइट है, जैसे कि आप देख सकते हैं ये Jindal Group का ही ऑफिशियल साइट है। सो इसमें आपको क्या करना है, सो मैं उससे पहले आपको बता दूं जिंदल कौन से कौन से सेक्टर में वर्क करता है। जैसे कि Jindal poly, poly film, Jindal India thermal power, Jindal India, Jindal films, ये सब टाइप के जो है मतलब जॉब्स ये जिंदल के अंडर आते हैं। मतलब ये सभी जो मैंने बताया अभी, ये इससे भी ज़्यादा बहुत सारे जिंदल के इसमें आते हैं। सो आप इसमें अप्लाई कैसे कर सकते हैं, सो मैं बता दूं दोस्तों, इसमें वैकेंसी जो है दोस्तों कौन से कौन से के लिए। सो इसमें आईटीआई वाले अप्लाई कर सकते हैं, इसमें डिप्लोमा वाले अप्लाई कर सकते हैं, बीई बीटेक वाले अप्लाई कर सकते हैं और एनी ग्रेजुएट भी अप्लाई कर सकते हैं। सो आपको अप्लाई करने में क्या करना होगा, सो मैं बता दे रहा हूँ वैकेंसी आप कहाँ पर और कैसे अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर है आपको करियर्स, करियर्स पर क्लिक करना है दोस्तों। करियर्स पर जैसे क्लिक करेंगे उसके बाद एक करंट ओपनिंग नाम का ऑप्शन है, उस पर क्लिक करना है आपको। जैसे करंट ओपनिंग पर क्लिक करेंगे आपके सामने करंट ओपनिंग का पेज खुल जाएगा। सो आपको इसमें अप्लाई कैसे करना है मैं बता दे रहा हूँ दोस्तों। इसमें दो वे हैं। फर्स्ट, फर्स्ट जो वे है दोस्तों वो आपको, अ, मेल सेंड करना है, दूसरा है, अ, रिज्यूम, अ, अपलोड करना है। सो मैं रिज्यूम के बारे में बता देता हूँ।
सो, दोस्तों जैसे आप resume पर क्लिक करेंगे आपके सामने एक पेज लोड होकर लोड हो जाएगा जिसमें आपको अप्लाई कैसे करना है मैं बता देता हूँ दोस्तों। सो, ये resume आपको अपलोड कैसे करना है। सो, आप जैसे कि देख सकते हैं इसमें आपको क्या डालना है, नाम डालना है, ईमेल आईडी डालना है, प्राइमरी ईमेल आईडी डाल दीजिए, टेलीफोनिक और टेलीफोन होम वाला, और इसमें एजुकेशनल बैकग्राउंड जस्ट आपने मतलब डिग्री कौन सी की है वो बता दीजिए, जैसे डिप्लोमा हुआ या बीई बी टेक हुआ ये बता दीजिए, मतलब ट्वेल्थ हुआ, उसके बाद ये हुआ डिग्री, सो इसमें बता सकते हैं आप। सो उसके बाद देख ली देख लीजिए कि आप कौन सी पोजीशन के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। सो इसमें मैं बता दे रहा हूँ दोस्तों, इसमें जो पहली वाली है जो दोस्तों, इसमें आप जैसे कि देख सकते हैं, इसमें आपको आ, कौन सा अप्लाई कर सकते हैं मैं बता दे रहा हूँ दोस्तों। सी एस आई टी वाले इसमें अप्लाई कर सकते हैं, जिनको कोडिंग में थोड़ा सा नॉलेज है सो इसमें अप्लाई कर सकते हैं। सो ये जो trainee trainee वाली है इसमें डिप्लोमा वाले और बी ई बी टेक वाले अप्लाई कर सकते हैं। जो डिप्लोमा वाले के लिए पोस्ट रहेगी वो डिप्लोमा इंजीनियर trainee रहेगी, और जो बी ई बी टेक वाले ग्रेजुएशन इंजीनियर trainee, सो इसमें अप्लाई कर सकते हैं। सो I T I office administration वाले हैं दोस्तों, इसमें I T I वाले अप्लाई कर सकते हैं। सो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं, और B S C B com वाले भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं, और अदर में एनी ग्रेजुएट वाले अप्लाई कर सकते हैं। सो सिलेक्ट कर दीजिए ग्रेजुएशन के लिए, डिप्लोमा के लिए कौन सी कौन सी पोस्ट है। सो ये है, ये पोस्ट है डिप्लोमा और ग्रेजुएशन वालों के लिए। ये है सी एस आई टी, जिनका सी एस आई टी में B S B S C in computer science हुआ, कुछ भी कुछ भी इन सी एस आई टी हुआ तो इसमें अप्लाई कर सकते हैं। सो उसके बाद बता दूँ दोस्तों, टेक्निकल बैकग्राउंड में आपको टेक्निकल कौन से कौन से नॉलेज है वो लिख दीजिए थोड़ा सा, और इसमें नंबर ऑफ़ एक्सपीरियंस है दोस्तों, इसमें ज़ीरो डाल दीजिए दोस्तों, आपको नंबर ऑफ़ एक्सपीरियंस ज़ीरो डाल देना है। और उसके बाद फर्स्ट जॉब इधर ये तीनों जॉब के हैं दोस्तों, सो इसमें N A N A N A N A डाल दीजिए, नॉट अप्लीकेबल. उसके बाद लैंग्वेज आपको कौन सी कौन सी आती है वो, सैलरी एक्सपेक्टेशन कौन से डाल देना है, जिनको आपको सिक्स लैक्स से नीचे डालना है दोस्तों, और जिनका I T I हुआ है वो थ्री लैक्स से नीचे डाल दीजिए दोस्तों। आपको सिटी सिलेक्ट करनी है दोस्तों, और उसके बाद यहाँ पर है आपको कहा, यहाँ पर cover letter अटैच करना है दोस्तों, cover letter. और cover letter कहाँ से मिलेगा, टेलीग्राम चैनल पे, जैसे कि आप प्रीव्यू देख सकते हो स्क्रीन पर, यहाँ पर दिख जाएगा आपको कहाँ पर मिलेगा, कॉपी पेस्ट करके डाल देना है, पर उसको एडिट करना है, कॉपी पेस्ट से पहले कुछ भी मत डाल दीजिए। How how did you find us, so इसमें आप कुछ भी डाल दीजिए, सब अलग अलग डाल दीजिए, और अपना resume डाल देना है दोस्तों, यहाँ पर अपना resume डालना है। और एक बात बता दूँ दोस्तों, आप जितने भी लोग अप्लाई करेंगे ना उसमें से बस टेन परसेंट लोगों को रिप्लाई आएगा, क्लियरली बता दे रहा हूँ, क्योंकि नाइन्टी परसेंट के जो लोगों के resume होते हैं वो नॉट मतलब होते ही नहीं अच्छे, सो कंपनी सिलेक्ट ही नहीं करती, resume आपका इंप्रेशन ही अच्छा नहीं पड़ेगा तो क्या सिलेक्ट करेंगे। सो सेवेंटी परसेंट तो कंप्यूटर रिजेक्ट कर देता है, बाकी ट्वेंटी परसेंट तो ह्यूमन रिजेक्ट कर देंगे, टेन परसेंट बचते, सो उनको ही रिप्लाई आएगा। सो सबमिट कर दीजिए। और दूसरा मैं बता देता हूँ दोस्तों, दूसरा वे एक है कि यहाँ पर आप ईमेल आईडी देख सकते हैं, मैं इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा दोस्तों। सो यहाँ पर आप ईमेल आईडी देख सकते हैं इनकी। सो इसमें आपको अपना cover letter अटैच करके, अपना रिज्यूम अटैच करके भेज देना है दोस्तों। सो अगर आपको ये नहीं पता होगा कि cover letter कैसे अटैच करते हैं तो मेरे पुराने दो तीन वीडियो देख लीजिए, उसमें से पता लग जाएगा। सो चलिए दोस्तों, वीडियो पसंद आएंगे तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए और साथ में बेल आइकन दबा दीजिए। और दोस्तों मैं आपको एक बात बता दूं कि आपको अप्लाई करते रहना है, ये मत सोचिए कि मैंने एक जॉब में अप्लाई किया और मेरा नहीं हुआ। आपको भले ही सौ जॉब में भी अप्लाई करने के लग सकते, मतलब जो जिनकी जॉब किसी किसी को जॉब फर्स्ट इसमें मिल जाती है और किसी किसी को हंड्रेड के ट्राई में मिलती है। सो होप मत कर छोड़िए, क्या पता आपका लास्ट ट्राई आपको मतलब जॉब दिला दे। सो ट्राई करते रहिए दोस्तों। चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।